क्या आपको पता है इंसान और चिंपैंजीस के जेनेटिक्स में 99% similarities देखा जा सकता है इतने similarities होने के बावजूद भी क्यूं homo sapiens सी इंसान बन पाए और चिंपैंजीस पीछे रहे गए क्या आपने कभी यह जानने की कुशिस की है अगर अब जानने की इच्छा हो रही है तो congratulations आज की वीडियो में हम इसी के बार में बताएंगे इसलिए इस वीडियो को like जरूर कर देना इंसान और चिंपैंजीस के अंदर mainly 3 तरह का difference देखा जा सकता है पहला है दो पेरों में चलना दूसरा है बड़ा brain और तीसरा है skin पे आने वाला fur जेनेटिक सेम होने के बाद भी इन difference आने का main reason आता है evolution सुनके आप लोगों को हरानी होगी एक ऐसा समय भी था जब इंसान और चिंपैंजीस का grand parents एक ही थे लेकिन समय के बीतने के साथ साथ इंसान बहुत दूर दूर तक travel करने लगे foot और shelter के तलास में और chimpanzees जंगल में ही रहने लगे और evolution के कारण इन दोनों के अंदर इतना difference आ गया एक मिड में तो सब कुछ बताना possible नहीं है इसलिए चैनल पर पुरा वीडियो बना है जाके चेक कर लेना और इस चैनल को जरूर सबस्क्राइब पर देना